हाय फ्रेंड्स, आप लोग मेरे hair को बिफोर एंड आफ्टर जज करें, नीचे कमेंट्स में बताएं कि लग रहे हैं ना रिजल्ट्स, वर्क किए हैं। ये वाला मास्क आप लोगों के साथ आज मैं शेयर करने वाली हूँ जिससे मेरे hair बिफोर एंड आफ्टर इतने अच्छे हो गए हैं। Did you all try the viral flax seeds for your hair? If not, then watch this video till the end. अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा अनमैनेजेबल रहते हैं, उलझे उलझे रहते हैं ऑल दी टाइम एंड आपको आपके हेयर्स ऐसे बिल्कुल नहीं पसंद, तो मैं एक वायरल सा hair mask आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। एंड इसका सारा प्रोसेस भी दिखाने वाली हूँ, कुछ इस टाइप का होता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्रोसेस से। सबसे पहले आपको पैन को गैस पे रख देना है। उसके बाद आपको पैन में डालना है वन ग्लास ऑफ वाटर। जब वो वाटर आपका बॉइलिंग प्रोसेस स्टार्ट कर दे, उसमें हल्का हल्का आपको बबल दिखने लगे, तो उस टाइम पे आपको अपने फ्लैक्स सीड्स डाल देने हैं। इसको तीसी भी कहते हैं एंड अलसी के बीज भी कहते हैं। तो इसको आपको अपने वाटर में डाल देना है। उसके बाद इसे भी थोड़ा सा मैं बॉईल होने दूंगी ताकि जो इसका न्यूट्रिशन है वो सारा इस वाटर में चला जाए। उसके बाद जो सेकंड स्टेप है ना, उसमें आपको इसमें डालना है राइस फ्लोर। मैं राइस फ्लोर अब डालूंगी। अब देखिए बॉइलिंग इसमें थोड़ी थोड़ी स्टार्ट हो गई है। तो नाउ अब इसमें ऐड करेंगे राइस फ्लोर। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप डायरेक्ट इसमें चावल भी डाल सकते हैं। मैंने जितना तीसी लिया था ना, उसका हाफ मैं यहाँ पे राइस फ्लोर ले रही हूँ। उसके बाद आपको इसको अच्छे से स्टर कर देना है। आपको एकदम मीडियम फ्लेम पे भी इसको नहीं रखना है, एकदम धीमा रखना है। एंड फाइव टू टेन मिनट्स तक इसको अच्छे से बॉईल होने देना है। यहाँ पे फाइव टू टेन मिनट्स हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे जब आपको इसमें पूरा झाग दिखने लग जाए तो ये डन हो गया है आपका। इसको आपको इमीडिएटली निकालना है। मैं दिखाती हूँ, इस टाइप की आपको कंसिस्टेंसी हो जाएगी। आप इसे इमीडिएटली निकालें। स्टील की छन्नी से इसे छान लें, क्योंकि इसको अगर आप ठंडा करके छानेंगे ना तो आपको निकालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। एंड उसके बाद ये बिल्कुल भी नहीं निकलने वाला है, उसको आपको वैसे ही लगाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे सारा छन्नी से छान लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल डाल रही हूँ। ये सब एकदम ही ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, आप ना चाहें तो मत डालें। ये थिक हो गया था तो मैं इस वजह से इसमें ऑयल डाल रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा हल्का सा लाइट हो जाए। ऑयल उसमें गया है लेकिन वो गर्म था, जिस वजह से ऑयल जो है ना उसमें अच्छे से मिक्स हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी कैस्टर ऑयल। ये सब हमारे हेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एंड उसके ऊपर से अगर आप ये सब नहीं डालना चाहते हैं तो it's completely optional for you, आप बिल्कुल ना डालें। यहाँ पे ये मास्क रेडी हो गया है। तो चलिए अब चलते हैं, मैं आपको अपने hair की अभी की हालत दिखाती हूँ। मेरे hair की हालत अभी की कुछ इस तरह से है। मैं वन मंथ से इसे यूज़ कर रही हूँ। मैं ये फिफ्थ टाइम यूज़ कर रही हूँ। जब मुझे इसके रिजल्ट्स अच्छे लगने लगे तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये फोर टू फाइव डेज़ तक मैंने अपने hair को कॉम नहीं किया था। मैं जनरली भी नहीं करती हूँ ज़्यादातर।
तो मैंने उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन स्टार्ट कर दिया था। मुझे इसके रिज़ल्ट अच्छे लगे तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये आप लोगों के साथ ट्राई किया जाए। एंड ये बहुत लोगों ने ट्राई कर रखा है एंड इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट्स आते हैं। इसकी जो क्वालिटी होती है ना वो सलाइन की तरह होती है एंड आपको hair में लगाने से बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आपके hair में अच्छे से ये ग्लाइड हो जाएगा, स्प्रेड हो जाएगा। तो कोशिश करें कि पहले आप इसको पूरे स्कैल्प पे लगाएं, देन आप इसको hair पे लगाएं। एकदम ही जो मतलब चिपचिपा सा होता है ना उस टाइप का भी नहीं है ये, मतलब बीच में है, कुछ ऐसा है। इसका टेक्सचर कुछ इस टाइप का है एंड यकीन जाने ये आपके फेस के लिए भी उतना ही बेनिफिशियल है, ये आपके हेल्थ के लिए भी उतना ही बेनिफिशियल है एंड ये आपके hair के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है एंड बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये। अगर आप इसे बनाते हो एंड लगाते हो तो आई गारंटी कि आप वन मंथ में इसके रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे खासे देख सकते हो अपने। आपको अपना ये वाला मास्क अपने स्कैल्प से लेके टिप तक लगा लेना है एंड यकीन जाने कि आप इस मास्क को as a spa cream use कर सकते हैं, आप इसको एज अ कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं, आप इसको एज अ मास्क भी यूज़ कर सकते हैं।
नाउ मेरा hair का एप्लीकेशन डन हो चुका है। इसे अच्छे से क्लचर लगा लेंगे, चोटियाँ नहीं करनी है, क्लचर लगा लें। एंड उसके बाद जो प्लास्टिक कैप आता है ना उसे इसे ढक लेंगे ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के लिए। उसके बाद जब ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स हो जाएगा, हल्का हल्का सा मसाज करेंगे एंड देन शावर लेकर आ जाएंगे।
नॉर्मली शावर लेंगे शैम्पू एंड कंडीशनर के साथ। मैंने कंडीशनर स्किप कर दिया था, आप भी कंडीशनर स्किप करके देखिए, ये बहुत ही अच्छा वर्क करेगा आपके बालों में। अभी मेरे hair वेट है एकदम ही, उसमें मैं सीरम लगा लेती हूँ। उसके बाद मैं इसे एयर ड्राई होने दूँगी, देन मैं आपके साथ रिजल्ट शेयर करती हूँ। नाउ है फ्रेंड्स रिजल्ट का टाइम एंड ये रहे मेरे hair straight, silky, smooth, beautiful and manageable. आप भी इस मास्क को ज़रूर से ट्राई करें एंड नीचे कमेंट्स में आप मेरे साथ इसका रिव्यू शेयर कीजिएगा। मुझे तो ये मास्क बहुत ही अच्छा लगा, उम्मीद करती हूँ आपको भी अच्छा लगेगा।